बिस्मिल्लाइकमाराईम अस्सलाम उलेकुम बिटा आज हम अपने मित्मेटिक्स की इंशाललाव लजीज एक्सरसाइस पूरी कर लेंगे 2.3 ठीक है हमने 2.3 एक्सरसाइस के जो सवालात किये थे उसमें हमारे पास अभी remaining कौन सा question number 3 remaining है ठीक है हम उसे complete करते हैं यह देखे हम यहाँ question आपके सामने repeat कर रहे है ताकि आपको याद रहे हमें कौन सा करना है यह देखें इसमें बेटा क्या था हमाएं पास if log that's find the value of the following without using log table यानि हमने इसमें log table का इस्तमाल नहीं करना और हमें वैसे ही values निकालनी है तो देखें हम वैसे ही आपको values निकाल के बताते हैं बिल्कुल वाकई हम log table का इस्तमाल नहीं करेंगे और आपको value निकाल के दिखाएंगे और इंशालला आपको यह बहुत असानी से आ जाएगा आपने बैटे इसमें यह वाला ख्याल रखना है कि आप देखें point क्या 31 के बाद है यहां क्या 3 के बाद है यहां क्या 310 के बाद है यहां क्या है शुरू में 00s लगाती है यहां क्या है 3109 के बाद है और यहां भी क्या है यहां भी यह sequence यह वाला नहीं है हमें हर अपने question के point को इस sequence पर लेकिया आना है हमें ऐसा करना है setting जो इसमें है आपको वो setting करनी है वो setting के लिए जब आप point को jump करवाएंगे ठीक है जब point jump करेगा एक जगा से दूसरी जगा जाएगा तो यकीनन क्या है वो कौन सी हो जाएगी base 10 इस्तमाल होगी और वो scientific notation होगी तो base 10 हम इस्तमाल करेंगे और point जितने jump करेगा हम उतना ही क्या है उसके उपर power लगा देंगे अब हम power किस तरीके से लगाएंगे अगर point का jump आपके ये right side पर होगा तो क्या होगा right hand की दरफ तो क्या आईगी आपके बस power 10 power minus की आ जाएगी ठीक है और अगर आपके left side पर होगा तो right sign हो जाएगा क्या होगा 10 power किस की आ जाएगी plus की आ जाएगी value होगी जितने jump करेंगे उतना ही हम number डालेंगे और फिर आपकी ये value बन जाएगी ठीक है अब हम आपको देखे exercise को हम स्टार्ट करते हैं और उसका question number जो है वो स्टार्ट करते हैं इंशालला तला आप बड़े आराम से करेंगे ठीक है बेटा गौर से देखना है अब यहाँ पर हमारे पास है exercise हम 3.2 exercise जो के हमने स्टार्ट की थी हम वो ही कर रहे है 3.2 exercise ठीक है बेटा exercise का हम करेंगे sum number 3 यानि के question number 3 हमने किया 3 का हम पहले यह बता देते हैं आपर क्या value given है आपकी value given है जो उन्हें दे रखे है log 31.09 is equal 1.4926 ठीक है हमें याद रखना है यह value उन्हें हमें दे दी है ठीक है अब इस value को हमें जहन में रखना है और हमें हर सवाल को इस हिसाब से ही करना है अभी बेटा हम question number 1 करते है question number 1 है question number 1 आपको दिया हुए log 3.109 ठीक है 3.109 अब आप यह उपर जरूर लिखेंगे और यह question जरूर लिखेंगे अब जैसे इसमें log लगा है आप अपने इस question को इसके जैसा बना लें इसके जैसा बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा हम वो apply कर देते हैं आपको जैसा करना है जी बेटा हमें यह करना है कि हमें इस point को shift करना में नजर आ रहा है कि 1 के बाद इस तरफ को ठीक है तो हमने किया log 31.09 होगी जैसे shift हुआ तो shift होते के साथ क्या होगा बेटा आपने इस बात याद रखनी है कि यह हम इसकी power लगा रहे है ठीक है into 10 पार कितना जम किया one जम किया right hand की तरफ तो कौन सा sign हो जाएगा right की तरफ जम करेगा तो left sign means minus का अब देखें log जैसे ही है तो log के rules लगेंगे log के rules क्या है हमने आपको पहले भी बताए हैं आप ये log के rule याद रख लें कि इसमें क्या होगा लॉज क्या होंगे इसके उन लॉज में होगा कि आपके बस multiplication change into या convert into क्या बन जाएगी multiplication plus में इसी तरीके से division change into minus और power कहा ही power before log log से पहले आ जाएगी ये बाते आपने याद रखने हैं ठीक है मैंटा अब यह मैं ऐसा करते हैं कि यहाँ पर हम apply कर देते हैं आप देखे हम क्या करेंगे log है तो सबको आप log दे दें log का rule apply कर दें और सबको log लगा देते हैं अब हम लगाते हैं देखें यह रहा हमने लगा है log 31.09 और यह into change हो गया plus में और यहाँ गया log 10 par minus 1 अभी इसमें हम जानते हैं जैसे जैसे rule आते जाएं यह आप apply करते जाएं यह power है यह power आएगी log से पहले ठीक है उसके अपने log से पहले आ जाएगी तो हमने क्या किया equal चलाते जाएं is equal is equal हमने लिखा log 31.09 आप power को ले हैं प्लस पहले से मौझूद है power minus की है तो minus 1 आप लगा दें और क्या बच गया वाकि हमारे पस log 10 बच गया ठीक है अब हमें यहाँ पर एक और बात बतानी है वह हमें यह बताना है कि because log 10 is equal 1 log 10 1 के बराबर होता है now therefore आप यहाँ बता दें या वहाँ बता दें आपकी मर्जी है अब हमें क्या करना है यह देखें यह देखें यह देखो मेरा बेटा यहाँ पर क्या है यह log 10 है ठीक है अब आप शाबाश बिल्कुल consider करके गोर से आपने काम करते जाना है और आप आरा से कर लेंगे अभी log 10 है तो हमने यहाँ क्या किया इस log 10 की जगा यह 1 आ चाहेगा देखें is equal डाला हमने हमने लिखा log 31.09 plus minus minus और यह आगया हमार पास minus और क्या जाएगा यह हमने इसको 1 को ऐसा लगा दिया और साथ में हमने लगा दिया into बीच में कुछ नहीं means into multiply ठीक है log 10 यहाँ हमने minus को खतम किया इस वज़े से हमने यहाँ भी value put नहीं किये ताके आपको आसानी से समझा आ जाए अब यह देखें यह है यह log 10 है हम यह 1 put कर देते हैं हमने लगा है log 31.09 minus 1 and into इसकी जगा हमने 1 डाल दिया ठीक है अब देखें बेटा क्या हो जाएगा मापास log 31.09 और minus 1 बंजा 1 यहाँ ठीक है अब हमें क्या करना है आपने यह value साथ चलानी है यह न 1.4926 यह यहाँ भी आ गई और equal के बाद यहाँ भी आ गई and is equal के बाद यहाँ भी यहाँ भी यहाँ भी और यहाँ भी आपके teacher की मर्जी वो चलवाई या ना चलवाई यह लाजमी न अब अपने हिसाब से कीज़ेगा जैसे आपके उस्ताद कहते हैं आपने वैसे करना है हर teacher का अपना method होता है जी अभी हमें क्या करना देखे इसके साथ आपको log नजर आ रहा है नहीं है देखे इसका log चला गया log नहीं है लेकिन हमें यहाँ पर need है तो हम यहाँ पर वो value ल अब यह देखें कि जब इतने पाट को आपने याद रखना है कि हर एक question में जिसके साथ log नहीं है न तो यह क्या है यह याद रखें यह characteristic है तो आप क्या करेंगे means क्या इस characteristic को वाँ shift कर देंगे समझे इसको remove कर देंगे इसे shift करेंगे characteristic को आपने धरुस्त कर दिया क्या गया log 31.09 और is equal यह minus वहाँ गया तो minus 1.4926 ठीक है बटा यह क्या हो गया अब यह आपका answer है समझाया है अगर नहीं समझाया हो कोई problem हो तो आप पूछ सकते हैं ठीक है यह हो गया अब हमने इसके बाद दूसरा करना है सवाल दूसरा क्या करेंगे हम दूसरे question में भी यही तरीके कार होगा और कोई इसमें इतनी changing नहीं होगी तो हम दूसरा कर लेते हैं इसे हम remove कर देते हैं ताके आपको आसानी से दूसरा भी समझा जाए space भी हो अब जिन चीजों की requirement होगी हम वो रहने देते हैं ठीक है वो हमारे पास रखी रहें वो हम remove नहीं करते समझा गया ना बिटा यह देखे अब हमने यहां से यह और यह question भी हमने remove कर दिया और यह बाकी चीजें हमारे पास लिखी रहें क्यूंकि इनकी need हमें बार बार है अब हम second करते हैं question इसके बाद second question देखे कौन सा है हमारे पास second हम यह कर 2.9 ठीक है हमने क्या किया अब हम second करेंगे यह हम question आपके सामने लिख रहे हैं अब यहां से इसे थोड़ा सा हम side में कर देते हैं ताकि थोड़ी space बन जाए और इसे हम थोड़ा इस तरफ से करना शुरू कर देते हैं question को न जी अभी second इसमें यह तो हमने वो law रखा हुए सा हमने ताकि जिसके तहता में काम करना यह वो है अब आप क्या करेंगे अब आप इसके बाद second लेने second क्या है log यहां ले आते हैं ठीक है log 310.9 ठीक है यह हमारे पास second है और is equal हम यह चला देंगे 1.4926 यह है जी अब इसमें आपने क्या करना है इसमें भी आपने वोही तरीका कार करना है जो के हमने आपको सिखाया है अभी आप point को shift करवा देंगे ठीक है बटा अब हम point को अगर shift करवाते हैं तो हम देखें point भला कहां आएगा यह देखें point ने अब आना है यहाँ पर हमने का point जब आपके left hand की side जाएगा तो कह right sign होगा यानि power क्या बन जाएगी plus की बनेगी अभी हम कर लेते हैं इसे shift ठीक है बड़ी आसानी से आपको समझा जाएगा आप माशाला बड़े अच्छे बच्चे हो ठीक है बटा जी हमने देखें लिखा log और हमने shift करके इसे क्या कर दिया हमने 31.09 ऐसा हमने क्यों किया हमने ऐसा इसले किया कि उन्होंने हमें कहा है कि ऐसा है ये रहा हमें ऐसा ही करना है तो हमने ऐसा कर दिया है and is equal आप इसको जब हमने जैसे ही point को shift किया तो into लगाएंगे और यह हम into लगाने के बाद क्या करेंगे हम यह base लगाएंगे 10 jump किस तरफ किया left की तरफ और क्या right sign होगा and is equal यह as it ऐसा आ जाएगा ठीक है अब हमने लिखा log 31.09 and इसके बाद आप क्या करेंगे log का rule apply करेंगे कौन सा rule होगा log का rule अपने आपको सिखाया न अभी अभी हम आपको यहां लिखा है हम आपको दिखा रहे हैं यह वादा rule आप apply करेंगे कौन सा यह रहा multiplication change into plus तो यह रहा multiplication इसको plus में change कर दें और लिख दें आप यहां पर log लगाएंगे ठीक है जैसे plus में change करेंगे कि हमारे पास एक और भी है rule वो हमने यह आपको बता रखा कि power log से पहले आई ही ठीक है यहां अपने इस इकोल लगाया log 31.09 and plus 1 यहां ले आए और यह log log 10 is equal ही आगया यहां अब आपने याद रखना है कि log 10 बराबर किसके है हम जानते हैं log 10 बराबर 1 की है आप यह 1 पूट कर दे log 31.09 and plus आपने क्या किया यह 1 की तो कोई value है निए आपने इसको 1 कर दिया 1 and is equal अब हम यह रखन लेख लेते हैं यहां पर 1.4926 ठीक है अब आप जानते हैं इसके सथ log था वो खतम हो गया आप नहीं है अब यह कै यह characteristic है इसकी जगा आप यह पूट कर दें तो आज अगा log 31.09 and is equal यह 1 मा गया तो क्या गया 1.4926 ठीक है पटा और यही हमारा answer है यह answer है ठीक है पटा यह answer हो गया समझा गया है इंशाल्ला समझ आया होगा क्यों नहीं समझ आया होगा अच्छे बच्चे हैं आपको समझ लाजमी आया होगा यह ठीक है अब हम next कर लेते हैं question अब हम points वाला करते हैं कौन सा वाला करेंगे points वाला हम करेंगे देखे मारा points वाला कौन सा है यह देखें यह है points वाला यह रहा यह ठीक है जिसमें zeros दे रखें यह कर लेते हैं हम हम दुबारा से यहां आगे हैं हम इसे erase करते हैं और आपको समझ ये भी आ गया है, अच्छे बच्चे आपको यकीनल सब समझ आ रहा है, ये वैल्यूस हम वैसे ही रखी रहने देते हैं, क्यूंकि ये हमें काम आ रही है, अभी बिता हमारा कौन सा है question, ये है number third, हमने लेका number, number three, number three क्या है, इसमें थोड़ा आप change feel करेंगे, और आपने रेकिन ये है, कि इसको आपने कोशिश करनी है, कि आप समझें, और आराम से करें सवाल, आप आराम से कर सकते हैं, ठीक है, अब ये है, थोड़ा आपको rules भी नजर आ जाना, मैं ऐसे set कर लेते हैं, question है भीटा हमारे पास, जो दे रखा है उन्होंने, log 0.00313109, ठीक है, ये question है, जी rule इसमें भी वही जलेगा, भला क्या, हमने point को shift करना है, 1, 2, 3, 4, ठीक है, यानि point ने 4 जम्प किये, और कहां गया, right side पर गया, means 10 power minus की आएकी, हम वो लगा लेते हैं, minus की, पहले इसको हम shift करते हैं, shift करेंगे तो क्या बन जाएगा हमारे पास, हमारे पास आजाएगा, log, अब हमने यह नहीं लिखना, shift हमने समझे कर दिया, क्या किया हमने, 31.09 into 10 power minus कितने जाओ, 1, 2, 3, 4, तो minus का 4 आगया है, ठीक है बटा, minus का 4 आगया है, अब हमें क्या करना है, हमने जैसे ही यहाँ पर इसको इस तरीके से किया, अब हम यह बात जानते हैं, कि हमें इसमें log के rules लगाने है, तो rule apply कर दें, log क्या है, into किसमें change हो जाएगा, आप यह बात जानते हैं, कि into change हो जाएगा, plus में, यह वाला, और साथ ही log भी लग जाएगा, जब आप sign change करें न, आपने log जरूर लगाना है, 31.09, यह into plus में किया, और हमने साथ में log लगा दिया, और साथ में हमने दूसरी रगम को लगा दिया, ठीक है, इसके बाद हम यह बात जानते हैं, कि यह जो है power, यह आई ही log से पहले, अब हम यह भी कर लेते हैं, rules तो याद रखने पढ़ते हैं, तभी तो काम होगा, ऐसे नहीं होगा, rules हमेशा याद रखें, log 31.09, and क्या हो जाएगा हमारे पास, प्लस यह साइन लगा है, माइनस 4 वहाँ से आएगा, यह राह यहां आएगा, और यहां क्या बच गया हमारे पास, log 10 बच गया, log 10 के आते ही, अब हम एक तो इसे प्लस माइनस माइनस करनेंगे, एक हम यह भी बात जानते है कि log 10 बराबर किसके है, 1 के बराबर है, यह हमने बता रखा है, तो हम यहाँ पर value पुट कर देंगे, अब हम value पुट कर देते हैं, किस तरीके से करेंगे, देखें, हमने क्या किया यहां, is equal log 31.09 प्लस माइनस माइनस का 4, कुछ नहीं बीच में, into log 10 की जगा हमने 1 पुट क किया, is equal log 31.09 माइनस 4 वनजा, 4 हमने डाल दिया, ठीक है, and is equal उपर वाली, अब हम value लिख लेते हैं, 1.4926 ठीक है, यह हमने value लिख ली, अब आप यह बात जानते हैं, हमने हर सवाल में आपको बताया, और आप अच्छे बच्चे हैं, तो यकीनन मेरा बेटा, आपको यह या आएं, समझे कि आपका characteristic आपने दरुस्त करना है, ठीक है, अब हम यह आ ले आते हैं, तो यह हो गया log 31.09 is equal, यह माइनस वहां गया, तो माइनस का 4, ठीक है, 0.4926, अब आप यह बात जानते हैं, हमने आपको बता दिया है, कि यह क्यों ऐसा है, हमने वहां इसको क्यों shift कर दिया है, ठीक है, किसी student ने यह question किया, कि इसको हम क्यों shift कर रहे हैं, तो इसे हम इसलिए shift कर रहे हैं, कि इसके साथ log नहीं है, था, वो rule के मताविक खतम हो गया, it means, यह क्या है, यह characteristic है, इसलिए हमने इसको इसकी जगा पहुँचा दिया है, और हम क्या करेंगे, इसके बाद जो हमारा next है, हम वो करते हैं, ठीक है, अब हम वो question कर लेते हैं, इससे हम remove करते हैं, और असल में बेटा copies पर लिखने की आदत है, तो यहां थोड़ा सा टेड़ा मेड़ा हो जाता है, no problem, हो जाएगी इसकी भी practice, practice हो जाए तो सब कुछ आ जात हम, अब हम यह वाला कर लेते हैं, last वाला क्यूंकि इसमें point जो है ना, वो देखें point कहीं भी यहां पर, नजर नहीं आ रहा, point है यह नहीं, तो हम यह आपको करके बताते हैं, ताकि आपको अच्छे से समझ आए, और पर इंशालला ताला, आपकी exercise complete हो गई, यह है question number six, ठीक लिखा जाएगा, log 3109 और उसके आगे उन्होंने और 26 का और इजाफा कर दिया है, ठीक है, अब आप यह समझे देखें, इसमें तो point है नहीं, अब हम क्या करेंगी, आप ऐसा करें, अब calculator में लिखेंगे न, 310926, तो calculator बड़ा स्यान है, बड़ा अकल मंद है, वो यहां आ 3, 4, यहां 4 जंप करेगा, और point इस तरफ को आ रहा है, तो 10 के उपर power क्या है, उल्टे हाथ पर आ रहा है, तो plus की power हो जाएगी, हम ऐसा कर देते हूँ, is equal हमने लगा है, और लगा है log, अब आप इसको shift कर ले, point को 31.09 and into 10 पार, अब देखें, plus का 4 आ गया, क्योंकि इस तरफ को गई न, तो power plus की हो जाएगी, अब आप जानते हैं कि आपने क्या करना है, into change हो जाएगा, plus में, हम वही तरीक्या करपना करेंगे, और पुराना खा जो आपका है, हम उसी में काम करेंगे, तो देखें, हमने लिखा is equal डाला, हमने लिखा log 31.09, और ये into किसमें चेल जाएगा, ये हो जाएगा, plus log 10 पार 4, जी फिर हम जानते हैं कि ये यहाँ पर आएगा, ठीक है, पावर लॉग से पहले आएगी, तो is equal डाला, लॉग 31.09, और प्लस, क्या आजाएगा हमारे पस, 4, और क्यूंके प्लस की पावर है, तो आपको जरूरत नहीं है, कि आप उसको ब्रैकेट में लिखें, और इसके बाद हमने ले लिख दिया, लॉग 10, अब आप ये बात जा तो बिटा, आप यहां पर 1 लगा देंगे, ठीक है, 1 लगाएंगे किस तरीके से हो जाएगा, यह देखें, हमने लिखा, लॉग 31.09, प्लस, 4, इंटू, 1 हमने कर दिया, अब 1 को आप मल्टिप्लै कर लें, तो लॉग 31.09, प्लस, 4, 1 जा, 4, 4, is equal, अब हमें उपर उस रकम की नीड है, जो यहां साइड में, राइट हैंड साइड थी, 4, 9, 2, 6, ठीक है, अब आप जानते हैं, कि हमने आपको यह बात समझा दिये, कि देखें, इसके साथ लॉग है, इसके साथ लॉग नहीं है, इट मीन्स, इट इस दा जो है, वो प्लस और माइनस का हो सकता है, लेकिन मैंटी सा कभी भी माइनस का नहीं होगा, आगे चलके आप exercise करेंगे, माइनस का आएगा न, तो हम उसको प्लस का बनाएंगे, रूल्स को यूज करके, क्या बन गया हमारे पास, लॉग 31.09 is equal, यह 4 चला गया यहां पर, तो क आपको समझ आया है, इन्शालला समझ आया होगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा, आपको समझ आया है, आगे भी लोगर्थम का हम आपको बताएंगे, और जो बास समझ नहीं आई हो, आप जरूर पूछ लीजेगा, इसकी practice करें, एक मरतबा देखके करें, फिर ज आपको प्रेक्ट, हाशा भाष, मैटमेटिक्स में उश्यार बनने के लिए, आपको practice करने है, और आपको जब ये log, anti-log और इनके rules का यूज़ करने है, क्या करने ही याद होगा, तो आपके लिए कोई भी मुश्किल नहीं होगी, अब है, हम next time आगे मजीद इसकी exercise करेंगे और math के लावा हम physics, chemistry, biology, 9th, 10th, ये भी हम upload करते रहेंगे, तो आप फटा फट शाबाष, चैनल को subscribe कर लें, वीडियो को like करें, और share करें, ताके दूसरे लोगों का भी भला हो, जब किसी का भला करें, तो आपका भी भला करेगा, इन्शाल्ला ताला, ठीक है बेटा, हमने आपको दूआ में बहुत याद रखा हुआ है, इन्शाल्ला ताला, अल्ला ताला आपको ज़रूर काम करेगा, कामियाब हमारे बच्चों को, अल्ला ताला आपको आपकी जो ambitions होंगे, उनको ज़रूर पूरा करेगा, ठीक है, अपने बड़ों का कहा माना करें, अम्मी अब अपना बहुत खयाल रखें, ओके टेक कियर बिटा, अल्ला आपीज,